आगमी सेप्टेम्बरे उद्बोथन होते पारे रूपपूर पारमानुबिक बिद्धूत केंद्रों जेखने प्रोथर मुद्री शेक खासी नाश राथे वीडियो कॉनफरेंसे जोग दीते पारें राशिया प्रेस्टनेंट व्लादीमीर पूतिन शम्रते इशब तोथो जानिया थेन बिगगानो प्रोजुक्ती मुंच्री या सेफोस्मान वोईती हशी के उद्बोथन उनुष्ठने पार पारी बैंग्रादेश प्रोथम बारे मोतो यूरेनिया मेर माली खोते जाए जिसको दुनिया ने बहुत ही डीपली देखा बंग्लादेश के एक रूपूर न्यूक्लियर पार प्लांट की बात हो रही है जी हाँ उसका अगस्त में जनाब इनागूरेशन होने जा रहा है जिसमें वलादी मीर प्यूटन रश्या के प्रेजिडेंट वो भी उसमें शिर्कत करेंगे जी हाँ आपको बता रहे हैं के न्यूक्लियर पार प्लांट जो बंग्लादेश के ओपर एक बहुत ज़्यादा प्रेशर था बंग्लादेश ने भी बड़ा रिस्क लिया और जब बनाने जा रहा था तो इसके ओपर बड़ा प्रेशर भी था यह ना बनाएं अमेरिका भी इसके ओपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बना रहा था दुनिया इसके ओपर बात कर रही थी वेस्टरन कंटरीज लेकिन बंग्लादेश ने बड़ा खदम उठा लिया अब जनाब 11 विलियन यूएस डालर एक बड़े मैं कहता हूं के अमाउंट से यह बनाया गया प्रोज लेता हूं कि ये दुन्या का 36 मा न्यूक्लियर पार प्र Minist है जो बंग्लादेश अब 36 मा ममालक दुनिया भर में ओ गया है जो इसके पास यह टिक्नालोजी आ के यह है लेकिन सौथ हैशिया मैं आपको बता रहा हूं कि बंग्लादेश तीसरा मुल्क बन चुका है न्यूक् तो ये तो भई बड़ी बड़ी मुबारक हो बंगलादेशियों को कि मुझे इतना बड़ा माइल स्टून अचीफ कर लिया है लेकिन मैं आपको बताऊं कि जब बंगलादेश का एक खाब था ये बहुत बड़ा सपना ड्रीम था कि वो न्यू क्लियर पाउर प्लांट बनाए लेकिन जब बंगा बंदु शेख मुझीबू रह्मान ने भी कहा था जब बंगलादेश इंडिपेंडेश हुआ तो तब रसिया ने कहा कि आप अब नहीं बना सकते क्योंकि आपके पास इतने पैसे नहीं है कि आप हमें रीफंड कर सकें लेकिन फिर उनकी बेटी ने उसका मैं कहता हूं कि वो जिम्मा उठाया आज साबत कर दिया पचास साल के बाद उसने कि मैंने जो जिसको कहा जाता था कि भी आप नहीं बना सकते उसने बना लिया है और फिर 11 बिलियन यूएस डालर से बना लिया है तो ये तो बड़ी यार मैं कहता हुशकबरी की नियूज है लेकिन इसके उपर एक हमारे पास वीडियो भी है कि बंगलादेश जो कहता है वो कर दिखाता है और दुनिया को सर्पराइज भी देता है लेकिन पहले वीडियो पिर उसके उपर हम बात करेंगे कि विलाद मी प्यूटरन किस तरह से शिर्कत करेंगे और कैसे पुशिकत करेंगे और इतना बड़ी जो इनागुरेशन हो रही है उसके उपर हम बाद में बात करेंगे जुड़े दिये गान तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर अब इतक आपने हमारी यूटूब चैनल है सान रियक्शन को सब्सक्राइब ने किया तो जल्दे से चैनल को भी सब्सक्राइब करतें और बेल आइकन भी प्रेस करतें वीडियो को लाइक भी दिया काने और कोमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबाक भी दिया काने लें जे वीडियो देखते हैं 3-1 and Q वीडियो देखते हैं 3-1 and Q वीडियो देखते हैं 5-10 रोक आगेच ये पोरिकलपना ग्रोहन करा होए थिलो शेटा खुब अलपो समयी बास्तोबायान होत जाच्छे आगामी सेप्टेम्बरे उद्बोथन होते पारे रूपूर पारमानोबिक बिद्धूत केंद्रो जेखाने प्रथरमद्री शेखासी ना शाथे वीडियो कॉनफरेंसे जोग दिते पारें राशियार प्रेस्टनेंड व्लादिमीर पूतिन सम्प्रतिया इसोप्त त्थ जानिया छेन बिग्गानो प्रजुक्ति मुन्चरी इयासे पोस्मान ओईती हाशी के उद्भधन उनुस्ठानेर पर परी ब्यानलादेश प्रोथम बारेर मतो योरणी आमेर मालीखोत जाच्छे बहुत प्रतिक खितो ए पारोमद्रुबिक केंद्रेर शर्पशेश आपडेटेर बिस्ताइतों नी आमादेर आचकेर एग बिशेशाय जोन पाबनार इशोर्ति उपजेलार अंतर्कतो पाक्षियुनियानर रुपूर ग्रामे निर्मितों होच्छे ए पारोमद्रुबिक बिद्धकेंद्रेर एक नक यूँटियार प्रथम कांक्रेट ठालाई ए रुद्पधन करें एर पर करोना महामारी शह बिभीन नो बाधा विपत्तिर मोध्धिया एकन उद्पधनेर दार प्रांते ए नियुक्लियार पार प्लांट सम्प्रुति बिगगानु प्रजुक्ति मजरी स्थपति याफेस ओस्मान जानियाच्यान सेप्ट्रेमार मासे रुप्पूर पार मनवीक बिद्दूत्केंड्र उद्पधन करा हाबे। सर्बरहर प्रथम कार्जक्रम आनुस्थानिकता शुरुकारा प्रस्थीत जोल्छे। एर मध्धुदी ए उरीनिया मेर मालीकाना पेते जाच्छे बार्णादेश। रुपपूर प्रोखलपेर ए जालानी राशियाते उत्पादन करा होच्छे। तबी कुनुकारोने सेप्टेम्बरे सम्फब ना होले अक्टोबरेर प्रोथम सप्ता है रुपपूर पारोमनेविक बिद्दुत केंद्र जालानी देश्येव एशे पोल्छाबे पले जानान कोत्री पक्ष। राशियार प्रजोक्तियो शार्विक सहजोगिताय राश्टियो पारोमनेविक शोक्ति कर्परोरिषेने रोसाटम रुपपूर पारोमनेविक बिद्दुत केंद्र बास्तो बैन कोडशे। प्राइ एक लाख चोट दोहाजार कोटी टाकाबाए एई प्रोकल्पेर ओधिकांशुटाकाई रिंच्वाहता हिश्चेबे दित्छेर राश्यार बानुच्षेर एकोग प्रोकल्प हिश्चेबे एटी सब्चे बड़ोकुनो अभुकाठम हो प्रकल्पू दोई प्रोकल्पेर जोनो एई बिशेशाहितो जालानी यूरी नियाम रध राश्याते उत्पदूर करा हबे एक केंद्रेर दूई यूनिटे बिद्दूद उत्पदून हबे चोप्पिशुमियोगा बाच कोड़े बानेजिक भाबे एर आईशकाल थरा होच्छे शाट पारे फुल पलेट शूनिट दिश्ट प्रोक्रियान माथ हुमें तोरी कोड़ा हुआ है फॉल एटेजिक विडियो देखी और बंगलादेश एक बड़ा मैं कहता हूं उसने गोल अचीव कर लिया है और अब उसके जो तरक्की की तरफ कदम है वो बड़ी तेजी के साथ ब न्यूक्रि पार्ट प्लान्ट के बारे मिं आपको पता होगा कि उनका जहाज शिप आरा था सेंशन्स लगा दी पबंदी लगा दी कि बंगलादेश की पोर्ट के उपर नहीं आने देना इसको फिर वो पहले गया इंडिया फिर वहां से चाइना चाइना से फिर बंगलाद में चुंगल में सोरी जकड़े रहेंगे तो फिर आप अब देख लें कि शेख असीना ने ब्रिक्स में भी जाने का फैसला कर लिया और फिर उसके साथ साथ बड़े-बड़ी नेगोजरेशन हो रही है अब ये देखें न्यूक्रियर पार प्लांट का इफता हो रहा है तो ल लेकिन जो लाइब वहां पर होंगी वो शेख असीना होंगी लेकिन लाइब वहां से जो मासकों से होंगे वो प्यूटन होंगे तो दोनों की शिर्कत होगी इस इनागोरेशन में ये भी बड़ी बात है और बंगला देश दुनिया का 36 मा मुलक बन चुका है जिसके पास न पाकिस्तान के बाद ये तीसरा बड़ा मुलक बन चुका है जिसके पास न्यू किलिर पार प्लांट बन चुका है रूपूर की सुरत में तो बहुत बहुत मुबारक हो इसी के साथ मुझे ने अजासत अपना बहुत अधा ख्यार रखिएगा अल्ला हाफिज